अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel homely vlogs with Atiya. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश है, खैरियत से हैं और अल्लाह ताला हम सबको तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, कामयाबी अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अभी सुबह का टाइम है और मैं यहाँ पर पूरे घर की सफाई कर रही हूँ क्योंकि अभी तो Bakrid भी आने वाला है ना, तो इसलिए ईद की क्लीनिंग मेरी चल रही है। तो पहले मैं अभी अपना बेडरूम से स्टार्ट किया है और अभी तो टाइम साढ़े ग्यारह बज गए थे, मुझे थोड़ा लेट ही हो गया क्योंकि सुहाना के ऑनलाइन क्लासेस चलते रहते हैं ना, तो इसलिए सुहाना को अगर मैं अगर मैं सफाई करती रहूँगी ना तो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाएगी वो, ऐसा सोचकर मैंने सुहाना के क्लासेस के बाद ही स्टार्ट किया था। तो अभी तो दोनों खेल रहे हैं हॉल में और मैं यहाँ पर पहले बेडरूम से स्टार्ट किया और अभी मैं यहाँ पर पूरे अलमारी और फिर खिड़कियाँ, दरवाज़े, इन सब में इन सबको अच्छी तरह से क्लीन कर रही हूँ। और मैं ना इस बार अयान को और सुहाना को अम्मी के यहाँ पर नहीं भेजा था क्योंकि क्लासेस भी चल रहे हैं तो वो थोड़ा मिस हो जाएगी, इसलिए मैंने सोचा कि इन दोनों को लेकर ही मैनेज कर लूँगी, तो ऐसा सोचकर मैंने नहीं भेजा। फ़िलहाल तो अभी दोनों खेल रहे हैं और अभी मैं यहाँ पर खिड़की साफ़ कर रही हूँ। और ये डेली क्लीनिंग तो होती ही रहती है, लेकिन डीप क्लीनिंग तो कभी कभार मंथली मंथली एक बार मैं कर लेती हूँ। तो लास्ट टाइम मैंने डीप क्लीन किया था रमज़ान महीने में, फिर अब मैं कर रही हूँ। अभी मेरा बेडरूम हो चुका है, बड़ा बेडरूम, और अभी मैं हॉल को क्लीन कर रही हूँ। और हॉल को क्लीन करना ना बहुत ही इजी लगता है क्योंकि ज़्यादा सामान तो नहीं रहता है ना। बेडरूम में तो सा, बहुत सारे सामान रहते हैं तो उनको हटा हटा कर क्लीन करना पड़ता है, तो बहुत टाइम लग जाता है। और हॉल तो बस मुझे एक फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में हो गया था, सब कुछ अच्छी तरह से मैंने क्लीन कर लिया। अभी मैं आ गई हूँ किचन में और पूरे घर की मेरी सफाई हो चुकी है। सफाई मतलब जाला झाड़ाना हो चुका, पूरे रूम्स में मैंने लगा दिया। और मैंने पूरा शूट नहीं किया था क्योंकि बहुत टाइम लग जाता है शूट करते हुए काम करना, और अयान भी बहुत सता रहे थे तो उनको लेकर काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैं मुझसे जितना हो सका उतना मैंने शूट किया।
और डिटेल में तो मैंने लास्ट ईयर रमज़ान क्लीनिंग तो मैंने शेयर किया आपसे, तो इस बार मैं उतना ज़्यादा डिटेल नहीं, बस ऊपर ऊपर से आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने मैं अभी आ गई हूँ किचन में, तो मुझे अभी इन सारे दाल और आटे के डब्बे में खाली कर रही हूँ ताकि इनको अच्छी तरह से धोकर रख सकूँ। तो इन सबको धोने के बाद फिर मैं सारे अलमारियों में के सामान निकाल कर अच्छी तरह से क्लीन करके सुखा दूँगी इनको। और आजकल तो हमारे यहाँ पर बहुत तेज़ बारिश हो रही है, तो बहुत मुश्किल हो गया था मुझे इनको सुखाने में। तो लास्ट टाइम तो मैंने बाहर बालकनी में खाट बिछाकर उनके ऊपर रख दिए थे सारे सामान, तो अच्छी तरह से धूप में सूख गए वो। और इस बार तो धूप नहीं है, तो मैंने सोचा कि आ, मैंने छोटे बेडरूम में एक खाट डालकर उसके ऊपर मैंने बेड के ऊपर सारे बर्तन सारे सामान मैंने उसके ऊपर रख के फ़ैन के हवे में ही बस पूरे सुखा दिए थे। इस बार ऐसा हुआ मेरा क्लीनिंग। और बारिश के मौसम में ना ऐसे क्लीनिंग करना बहुत मुश्किल है, किचन के सामान क्लीन करना, तो जैसा तैसा करके मैंने कर लिया। किचन के बर्तन के साथ साथ मैं यहाँ पर हॉल में जो भी ग्लास आइटम्स, प्लेट्स, बाउल्स, ऐसे क्रॉकरी आइटम्स है ना, इन सबको भी मैंने धो रही हूँ। यहाँ पर सब कुछ मैंने खाली कर दिया, हॉल को भी, हॉल में जो भी सामान है वो सब कुछ मैंने अभी यहाँ पर धोने के लिए ला दिया। और यहाँ पर सुहाना और अयान दोनों भी मेरा हेल्प कर रहे थे। जो भी सामान मैं धो रही थी उन सबको ले जाकर वो खाट के ऊपर रख रहे थे, तो बहुत ही हेल्प किया मुझे दोनों बच्चों ने।
अभी मैं आपको दिखाऊंगी। तो पूरा घर आप देख लीजिए कितना बिखरा पड़ा हुआ है। सब सामान मैंने हटा दिए, इन सबको भी मुझे क्लीन करके रखना है और इन सारे अलमारियों में भी मुझे डस्टिंग करना बाकी है। और यहाँ पर अयन हाय बोल रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो भी बर्तन धोए हैं इन सबको मैंने यहाँ पर अरेंज कर दिया इस बेड के ऊपर, और ऊपर मैंने फ़ैन ऑन कर दिया। तो उसी के हवे से अभी ये सारे बर्तन सूखना है, फिर मुझे इन सबको अरेंज करना है। तो अभी मैं आपको बाहर का मौसम भी दिखाऊंगी। तो बाहर अभी फ़िलहाल थोड़ा बहुत खुला खुला है आसमान, लेकिन सुबह बारिश हुई थी और रात में भी हुई थी। शाम के छः बजे से शुरू हो गया था हमारे यहाँ पर। और ये कपड़े मुझे अभी घड़ी करके भी रखना है, तो मैं यहाँ पर डस्टिंग कर रही थी ना, तो इसलिए मैंने बाहर बालकनी में रख दिए थे थोड़ी देर के लिए। और यहाँ भी थोड़ी बर थोड़े बर्तन हैं, मैं धोकर रख दिया था यहाँ पर। अभी इन सबको सूखने के बाद मैं फिर ले जाकर रख दूँगी। सारे सामान धोने का काम मेरा हो चुका। अभी मैं यहाँ पर सारे अलमारियों में पेपर्स निकाल रही हूँ पुराने, और अभी इन सब अलमारियों में मैं डस्टिंग कर दूँगी, फिर नए पेपर्स भी डाल दूँगी।
Finally अभी मैं आपको हॉल का फाइनल लुक दिखा रही हूँ क्लीनिंग के बाद। तो सब कुछ मैंने अरेंज कर दिए और अभी हॉल का क्लीनिंग हो चुका। अब मैं फिर किचन में जाऊंगी और उन अलमारियों में सारे बर्तन सेट कर दूंगी। और नीचे तो बस बच्चों के टॉयज़ पड़े हुए हैं, उनको मैं बाद में सेट करूंगी, फ़िलहाल तो वो दोनों खेल रहे हैं ना, इसलिए। किचन के सारे अलमारियों में मैंने पेपर्स डाल दिए, नए वाले कलर पेपर था मेरे पास तो वो मैंने कट करके डाल दिया। और ये पूरे पुराने हैं, इन सबको मुझे अभी हटाना है। और अभी मैं यहाँ पर सारे बर्तन सूख गए थे तो सब कुछ मैं अलमारियों में सेट कर रही हूँ। तो सारे सामान धोकर फिर से वापस सेट करने में, और फिर छोटा बेडरूम भी मैंने क्लीन कर दिया था। जो भी ज़रूरत के नहीं थे कपड़े वो भी मैंने निकाल कर रख दिए थे। तो इन सारे कपड़ों को ठीक करके फिर सारे काम करते करते मुझे रात के नौ बज गए थे और मैंने डिनर भी नहीं बनाया था, बाहर से ही हम मंगवा कर खा लिए थे। और फिर मुझे घर भी वॉश करना था तो मैंने नहीं किया था। बस रात में हम ऐसे ही रेस्ट कर रेस्ट कर लिए थे, सो गए थे। फिर अभी मैं अर्ली मॉर्निंग नेक्स्ट डे, अभी टाइम छः बजे थे और मेरे हस्बैंड भी रात में मना कर दिए थे कि अभी कुछ भी मत करो, अब तो रेस्ट कर लो, कल सुबह हम दोनों साथ में मिलकर घर को वॉश कर देंगे और बच्चे भी सोते रहेंगे तो थोड़ा जल्दी काम हो जाएगा, ऐसा करके। तो अभी मैं यहाँ पर किचन का काउंटर टॉप क्लीन कर रही हूँ, टाइल्स और सारा ऊपर का टॉप पूरा।
तो काउंटर टॉप मेरा क्लीन हो चुका, अभी मैं पूरा घर को वॉश कर दूँगी। तो मेरे हस्बैंड भी मेरा हेल्प कर रहे थे और बच्चे भी अभी सो रहे हैं, तो अभी इनके उठने से पहले हम पूरा काम कर देंगे। तो यहाँ पर अभी मैं आपको दिखा रही हूँ काउंटर टॉप क्लीन करने के बाद, और अभी मैं इस स्टव को भी यहाँ पर रख दूँगी। तो पूरा क्लीन हो चुका, बस अभी मुझे वॉश करना बाकी है। तो अभी मैं पूरे घर का पूरे घर को अच्छी तरह से वॉश कर दूँगी। तो फाइनली मैं और मेरे हस्बैंड सुबह उठकर पूरे घर को वॉश कर दिए और अभी वो चले गए, उनको भी रेडी होना था ना इसलिए। और अभी टाइम आठ बज गए थे, हमें दो घंटे लग गए पूरे घर को वॉश करते करते। और अयान और सुहाना भी उठ गए। अयान को तो मैंने बिस्किट्स दे दिए, वो देखते हुए खा रहे हैं, टीवी देखते हुए खा रहे हैं। तो ऐसा रहा था आज का मेरा क्लीनिंग का व्लॉग, ईद का क्लीनिंग। तो कैसा लगा आपको ज़रूर शेयर करिएगा, ज़रूर कमेंट में बताइएगा मुझे। और आज का व्लॉग मैं यहीं पर एंड करती हूँ और कल मिलती हूँ इंशाल्लाह आपसे नए व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए।